हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। जैसा दोस्तों देख सकते हैं आप, ये हेड है जिसका प्लग का जो थ्रेड है, चूड़ी है, ख़राब हो चुका है। तो इसका चूड़ी का रिपेयर आज हम करने वाले हैं और साथ ही साथ ठीक है आपको सब कुछ बताएंगे किस तरीके से इसकी इसमें सॉकेट डाला जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ड्रिल मशीन में जो हमारा ड्रिल बिट है, जिसे वर्मा भी कहते हैं, उसे फिट कर लिया हमने। उसके बाद इसके अंदर एक सुराख कर देते हैं। पहले इसका जो सुराख है इसको बड़ा कर देना है। ठीक है, इस तरीके से देखिए, ध्यान से देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा तो समझ में आएगी, पूरा हर प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूँ। इस तरीके से सुराख करने के बाद इसका सुराख जो आप देख सकते हैं पहले के अकॉर्डिंग ये बड़ा हो चुका है। ठीक है, अब इसमें हम साकेट डालने वाले हैं, इसलिए इसको हमने बड़ा किया है। तो अब जैसा देख सकते हैं आप कि ये हमारे पास ये तेरह एक पच्चीस का टेप है। ठीक है, तेरह एक पच्चीस, तेरह इंटू एक point two point two five. ठीक है, तो ये तेरह एक पच्चीस वाला जो सॉकेट है इसको हम इसके अंदर इसकी threading में कटिंग करेंगे। जैसे इस तरीके से आप देख सकते हैं, ऐसे ही इसके अंदर पहले चूड़ी काटा जाएगा। देखिए इस तरीके से काटने के बाद देखिए, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, इसको थोड़ा संभाल के काटना, वरना ज़रा सा भी क्रॉस हुआ इधर उधर तो आपका टैप टूट भी सकता है, टब भी टूट सकता है, चूड़ी भी ख़राब हो सकती है। ठीक है, थोड़ा मेहनत लगता है। ठीक है, थोड़ा मेहनत करके इसको काटना है। काटने के बाद ये थोड़ा ढीला हो जाएगा। लास्ट में आपको थोड़ा सा पूरा नहीं काटना है। ठीक है, करीब अंदर का जो भाग है उस भाग पे आपको थोड़ा सा कम ही काटना है चूड़ी। ठीक है, ये एक तरीका ये भी है और एक तरीका और है जिसका threading सॉकेट डालने के लिए, प्लग सॉकेट इसके अंदर डालने के लिए एक तरीका और भी है। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो वो तरीका भी किसी दिन वीडियो बना के दे दूंगा। ठीक है, तो अगर वो तरीका भी आपको सीखना है तो वीडियो के नीचे से कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, उसके बाद इसको खोल लेते हैं। देखिए इस तरीके से खोल लिया, इसके अंदर जो हमारा चूड़ी कट चुका है। ठीक है, ये तेरह एक पच्चीस के टब से हमने इसका चूड़ी जो है काट दिया है। देखिए उसके बाद ये हमारा सॉकेट है, ये बड़े लंबे चूड़ी का सॉकेट है। ठीक है, ये मतलब पल्सर वाला साइज़ है। तो हमने इसके अंदर प्लग के अंदर टाइट कर दिया। टाइट करने के बाद इसको इस पर रख करके इसको अच्छे तरीके से टाइट कर देंगे। आप चाहें तो इसमें बॉन्ड वगैरह लगा सकते हैं। ठीक है, मैं नहीं लगा रहा हूँ अभी। ठीक है, लेकिन इसमें लगाएं तो और बेहतर रहता है। बॉन्ड चाहे आप तो बॉन्ड लगा सकते हैं, बॉन्ड लगा देंगे तो थोड़ा और बेस्ट हो जाएगा। हालांकि ये भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन बॉन्ड लगा रहता थोड़ा और अच्छा होता है। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल हमारे पास बॉन्ड ख़त्म भी हो चुका है, इसलिए मैं नहीं लगा रहा हूँ, क्योंकि रात का समय है, थोड़ा आप देख रहे होंगे थोड़ा अंधेरा सा लग रहा है। ठीक है दोस्तों, वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, इसलिए वीडियो नहीं बना पाया। इस बीच में एक दो दिन गैप हो गया है।
इस तरीके से टाइट कर देना है, अच्छे तरीके से फुल टाइट करना आप जितना आपके बस का हो, ठीक है। टाइट कर देना। टाइट करने के बाद ये जो आपको बाहर खुला हुआ ये जो ऊपर आ गया है ना सॉकेट, इसको आपको पीट करके झंडी लगा देना है, मतलब इसको पीट देना है, इसको काट करके निकालना नहीं है। बहुत से भाई क्या करते हैं, इसको ड्रिल से काट देते हैं, तो काटना नहीं आपको। अगर आप काट देंगे तो जिससे क्या होगा कि बाद में हमारा सॉकेट निकल सकता है। तो इस तरीके से इसके ऊपर चोट मारे, चोट मार करके इसको झंडी बना दे इसकी, ठीक है, इस तरीके से। तो ऊपर से चोट मार देंगे तो ये निकलेगा नहीं, ठीक है। देखिए तो हमने इसके अंदर थोड़ा सा और मार दे नीचे के भाग में, अच्छे तरीके से इसको झंडी लगा देना है। देखिए तो फाइनली हमने इसके ऊपर झंडी लगा दिया है, ये बिल्कुल हमारा परफेक्ट हो चुका है। अब हम इसका जो प्लग लगा है इसके अंदर हमने जो लगाया हुआ है इसको खोल लेते हैं, ठीक है। खोलना कैसे, ध्यान से देखिएगा। प्लग और सॉकेट के बीच में एक छोटा सा हमने सॉकेट और डाल रखा है एक्स्ट्रा। इस प्लग से मैं threading करता हूँ, इसलिए इस प्लग को एक मतलब बना के रखा हूँ, ठीक है। देखिए तो हमारा सॉकेट अंदर रह चुका है, प्लग बाहर निकल चुका है। अब इसकी चूड़ी जो अंदर की जो threading है उसको थोड़ा साफ़ करेंगे। इसके लिए हमें टप, दूसरे टप की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि ये है दस एक का टप, ठीक है। वो ग्यारह सवा था, ये दस एक का है। देखिए आप दिख रहा हो वीडियो में, तो ये दस एक का टप है। इसकी मदद से हम इसके अंदर कटिंग करेंगे, चूड़ी काटेंगे इसका, क्योंकि चूड़ी तो पहले से ऑलरेडी बना रहता है, लेकिन थोड़ा साफ़ करना होता है। और बाकी जो पीछे से हमने चोट मार करके जो झंडी बनाई हुई है ताकि सॉकेट बाहर ना निकले, उसके लिए क्या करना है, हमको इसी से इसको साफ़ करना होता है। देखिए इस तरीके से हमने इसको थोड़ा सा प्रेस, थोड़ा ज़बरदस्ती करना पड़ेगा, क्योंकि आगे जा कर के ये थोड़ा टाइट हो जाए, क्योंकि वहाँ पर हमने चोट लगाया हुआ है ना, चोट मारा है थोड़ी से और एक सुम्मी से लेकर के चोट मारा है तो थोड़ा टाइट जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको हल्के हाथ से उसको दबा दबा करके अंदर तक डाल देना है, बिल्कुल चूड़ी परफेक्ट साफ़ हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर अधूरा रहेगा तो फिर जब पलक लगाएंगे तो वो अटक जाएगा, ठीक है। तो अब हमारा ये हो चुका है, तो इसको खोल करके हम बाहर निकाल लेते हैं। पहले सॉकेट ये जो हमारा टप है दस एक का, इसको बाहर निकालते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं प्लग लगा करके इसके अंदर इसका सॉकेट चेक कराते हैं प्लग का चूड़ी आपको, ठीक है। तो पहले इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अगर यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और वीडियो को लाइक भी कर देना, ठीक है। तो देखिए, और जो दूसरा तरीका प्लग थ्रेड बनाने का है, ठीक है, प्लग में जो सॉकेट डालने का दूसरा तरीका है, वो तरीका अगर आप लोग कमेंट करेंगे इस वीडियो के नीचे तो मैं वो तरीका भी आपको बता दूंगा, ठीक है। किसी दूसरे दिन जब ये कोई दूसरा थ्रेड आएगा, चूड़ी काटने के लिए आएगा, तो हम दूसरा तरीका भी आपको बताएंगे, एक अलग तरीका है, तो ठीक है। तो फाइनली हमारा हम इसमें एक प्लग लगा करके आपको चेक भी करा देते हैं। देखिए ये हमारा चूड़ी बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है, ठीक है।
तो एकदम परफेक्ट है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, ठीक है। देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। थोड़ी आवाज़ धीमी है क्योंकि तबीयत मेरी सही नहीं है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।